परमपावंजी सुप्रवाथ नमस्कार तो आपका सम्मान करके बहुत ही प्रसंटा हो रही है और आपने जो हमारा नमंतल सुप्रकार किया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इस कार करम को होस्ट करने की बज़े से मुझे अत्ति प्रसंटा हो रही है और मैं जो है और मैं जो है और वी लव फांडरिशन के फांडर हूं और मैं प्रस्पेर संटा नमंगरिंबुच के उन से मारा दैसन लेती हूं तो परम पावन जी आर हम लोग जो पेंडेमिक का मद्य अवसर है उस समय मिल रहे हैं तो यहाँ पर पर्यावरन और बहुत सारी चीज़ों समस्या हो रही है इस बैसिक समस्या को समाप्त करने के लिए तो 17 SDGCS जो United Nations के द्वारा कारिकरम हुआ जो के सारभोमिक उतरदायतों के लिए कारिकरम है और मानवता के लिए आज एक चनौती बनती है कि हरे की रक्षा करें और इस प्रत्वी को भी हम बचाने कोस्ट करें अगर आप चाहे ब्यक्तिका तोर पर हो सामिक तोर पर हो फिर भी हमें एक बहुत बड़े आत्म बलकिया आप सकता है और जो के एक हमारा भविस किस प्रकार से बने दूसरों के हित के लिए कैसे बने इसके लिए भी साथ होने जलोत है जो संपूरता को करता हो सबका हित होते हो सके और ये निरंतर है और जो बिग्याने के जो रिसर्च से हैं उस पर भी अधारित हो तो मनस्ट के जो उत्पत्ती है जो सब्विता है वो टेक्नलोजी से नहीं हुई है ना जब कि वो प्यार एक दूसरे के देखवाल एक दूसरे के समझ से हुई है तो हालांकि जो अमारी एक दूसरे के समझ है तो आज जो मामारी है उस समय बहुत बड़े इसके उधार देखने को मिले जैसे कि डाक्टर हों डॉक्टर हों या दूसरे लोग जो दूसरों का रख रखाव रख किया तो परम पावन जी तो आप जो हमेरे साथ जो परहित की प्रवचन देते हैं और फिर सरवी लोगों के जिम्मेदारे की बात करते हैं और मातमा गान जी कहा करते थे कि वो परवरतन खुद में करो जो आप दुनिया में देखना चाहते हो तो मैं जो है इसको बदल करके कहएराणा चाहते हूँ कि आप एक पृतिकर बने जो आप विश्व में देखना चाहते हैं परम पावन जी तो परम पावन जी तो मेरा प्रस्ण रही बनता है कि एक किसमी सताफ़ी में हम किस प्रकार से हमारा जो परहित की जो लोगों को प्रेम के रूपी बिचार है तो जिसमाद्दे हम से बेस्व में सांते आए नया है पोंचे खुछी आए जिससे कह हम सबी को इससे एक खुछी मिले तो बहुत बहुत धन्यवाद तो आभी मैं 88 वर्स का हो चुका हूँ 86 वर्स का मैं हो सुका हूँ तो मैंने अपने जीवन में प्रथम बिसुद दुतिय बिसुद यह मैंने देखे हैं और ऐसे अब सर पर जो हत्या ही देखे हैं लोगों के हत्या होते हुए देखा है तो बास्तम में इसका जो जो युद्ध हुए हैं उसका प्रड़ाम क्या है उससे हमें क्या मिला इससे जो है जादातर जादार दुख मिला गिर्णा मिली तो मैं हमेशा जो है तो यूरोपीन यूनियन जो बनाया उसकी मैं हमेशा प्रसंसा करता हूँ तो पूर में जो इनियन बनाए उससे जो पूर में एक दूसरे से जगड़ा करते थे खास करके जर्मनी और फ्रेंज वो हमें सा एक दूसरे के दूसमन मानते थे और फिर दूसरे के बाद उन्होंने महसूस किया कि अगर अगर आप दूसमन मानते हो सत्र मानते हो तो इसके कोई फाइदा नहीं है इसे लाब नहीं हो सकता है तो जर्मनी और जहांता के फ्रांस जो है तो कई सत्वों तक एक दूसरे के कटर दूसमन रहे लेकिन परश्तिएँ के आदार पर डिकोर और आटिमा जो बहुत बड़े नेता होए है उन्होंने एक यरोपियन संग बनाने की एक पहल की और खास करके जो जो जर्मनी और फ्रांस दोनों साथ आ करके एक संग बनाएं तो ये बहुत ही महत्पूर बात है ये बहुत अच्छी बात हुई है तो कितने लोगों की हत्याँ जो सतकों से कई लोगों की सताब्दियों से कई लोगों की हत्याँ हुई है और जब और उन्हों ने इन नई परिस्तेतियों को समझा और एक European संग की स्थापना की और उस जो बिचारदारा को लेकर के और जो नोंने डिकोला एर्टिना जो की है उसकी मैं हमेशा प्रसंसा करता हूँ और मैं हमेशा ऐसा महसूस करता हूँ कि आज जो है पूरे बिस्त को चाहे पूरे भी हो पस्चमी हो उत्तरी हो दचडी हो जहां से भी लोग हूँ हम सबी लोग के इस मानवता के अंग हैं हमें मानवता के बारे में सोचने की जरूत है बिस्व के बारे में सोचने की आवसकता है तो अब ये विचारदारा चोड़ने की जरूत है कि मेरा देश, मेरा जो भी घर, अर्थात जो प्रदेश, देश इनको छोडने के इतना कि इसमें कटरता नहीं लानी है हम सभी इस दुनिया के एक भाग हैं उदार के रूप में आप बैस्विक अर्थविस्ता को देखो दूसरी चीज जो आज बहुत बड़ी भाहंगर चीज है जो बैस्विक पड़ियावरन है उसके बारे में सोचें इसमें सब के बारे में ये कोई ऐसा नहीं है कि ये मेरा रास्ट है मेरा देस है इस बारे में कोई बिचार नहीं किया जाता है इसमें हमें सबी के बारे में सोचना है पूरे बिस्स के बारे में चिंतर करने की आवसकता है तो हमें केवल मेरा रास्ट, मेरे लोग इतने मात्र सोच रखने की आवसकता नहीं है हमें बिस्स के बारे में सोचना है, सबी मानवता के बारे में सोचने की जरूत है अगर आप गहराई से अगर बात करें तो हम सबी समान ह HEY तो हमारे अलग अलग रंग हैं अमारे जो उन पनावट है ये सारी बनावट हैं वो थोड़े अलग है और जाता कहा हमारी भावनाइं हो विठारदारा हो मन हो मस्तिसको हो लगवक्स एक जैसे हैं और बास्तिवक्ता तो ही है कि हमें इस प्रत्वी पर रहना है साथ साथ रहना है और अब समय है कि हमें बिस्सु के बारे में सोचना है मानवता के बारे में सोचना अब मेरा रास्ट मेरा ये जो एरिया छेत्रे इसके बारे में सोचने की जरुद नहीं है तो मेरी जो मेरी एक प्रतिवत दिता है कि जो साथ अरब के आसपास लोग हैं उनमें एकता आए उनमें संभावता आए समता आए तो जब मैं तिबत में था तो समय केवल तिबत के बारे में तिबती की भावना होती थी फिर भारत में आने के बाद बिविन लोगों से मिला बिविन धर्म के लोगों से मुलाकात हुई फिर उसके बाद मुझे मैसुस हुआ कि हम सभी समान है क्योंकि हमारे जो कि चाहे देवी देवता तो नहीं है जिनके कहते हैं कि वो तीसरी आँख है और या कोई अशा ब्यक्त हमारे बीच आ जाए जिसके तीन आँखे उंग तो फिर उससे तो एक भिरकार से बहेवित होने की जूरुत है लेकिन सबी लोग तो एक जैसे हैं हम किसी से बहेवित होने जूरुत नहीं है हम सबी समान है तो सबसे महतूर बात है कि हमें बिस्व के बारे में सोचने जरूत है मानवता के बारे में सोचने किया हो सकता है तो किबल में और मेरे सोचते रहें इतने करने की जरूत नहीं है अगर ऐसा सोचेंगे तो वो सार्थक नहीं होगी तो जो कि अतीत में अलग अलग बिचार दा रहा है थी, अलग अलग तरीके थे तो अलग अभी भी हमें इन चीजों को या एकता को बढ़ाने की और ज़्यादा आवा सकता है सासात कारी करने की आवा सकता है तो अलग अलग राश्टर होते हैं, अलग अलग धर्म होते हैं ये दुतिय इस तरह की बात है तो सबसे मैत्वूर बात है कि हमें मानवता के बारे में सोचना है बिस्सु की जो मानवता है, उनके बारे में सोचना एक जरूत है तो ये मेरी एक प्रकार से मेरी मानता है और मेरी मुखे एक प्रकार से प्रतिवत दिता भी है कि किस प्रकार से जो साथ अरव के आसपास लोग हैं जनमें एक ता आ सके तो आप लोग मेरे मित्र हो और मुझे उम्मीद है और ऐसा हैसा से भी होता है जो मेरा बिचार है जो सातरव के आसपास लोग है उन्हों वो एकता हो एक रूपता में हो एक बावना में हो वो भले ही अलग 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 देसों से हो अलग अलग धर्मों के हो अन्य अन्य या फिर उनका जो भी रहा हो वो सबी लोग साथ आ सके हैं तो दूसरी बात ये भी है, कि धरम के बारे में भी बहुत जादा हम कटर होते हैं, कि मेरा धरम, मेरा धरम, तो हमें जो है मानवता के बारे में सोचने की आवसकता है, तो जहां तक धरम की बात की जाए, तो ये बेक्ति बिसेस की बात है, तो आज जो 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 जितने भी धरम ह बो सबी प्रेम और करना की बात करते हैं, उनके अलग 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 धर्म होते हैं, अलग अलग बिचार होते हैं, तो आप देखें कि भारत में अन्य अन्य धर्म परंपराओं के लोग साथ साथ रह सकते हैं, जिसमें दुनिया के जो जितने ही बड़े बड़े धर्म हैं, वो स मुसलिम मित्र हैं जैसे कि उनमें सिया और सुनी जो हैं उनमें कभी मैंने जगड़ा होते नहीं देखा उसके अलावा मारे जो पड़ूसी देश जिसमें देखें कि आप सुनी सिया और सुनी के आपस में बहुत जगड़े होते हैं तो आप भारत को देखें कि इसमें पिछले कई हजारों बरसों से सभी धर्मों के लोग एक दूसरे के साथ सम्मान से रहते हैं तो जहां तक जो धर्मक सदभावना है वो संबब है और भारत विस्तु का दूसरा सबसे बड़ा अबादी वारा रास्टर है लेकिन जहां तक धर्म की बात अगर करें तो यहां पर जो सदभावना है एक दूसरे का सम्मान है वो बहुत अच्छा है और मेरे जो मेरा दूसरी एक प्रतिवत दिता है कि जो धर्मक सदभावना है वो बढ़ सके तो मेरे मित्रों आप लोगों को मेरी बातों को सोचना चाहिए और जितना हो सके आप जो इस सुख मै जो बिशुकी आप सान रचना कर सकें अच्छे मित्र बन सकें इसके बाद हम प्रशन उत्र करेंगे या फिर कोई आपके तर्क हो तो तर्क भी दे सकते हैं तो जैसे के मैं अपना उधार दूँ तो हम लोग जो जो पढ़ाई किये हैं वो हमेशा तर्क के आदार पर किये हैं तो परमपावण जी मैंने बहुत सारे धर्मों को मैंने देखा अच्छे लोगों को देखा तो मैं पूंचना चाहता हूँ तो इस दुनिया में जो के डर है डर हमें साथ जीता है ऐसा क्यों जब कि अक्सर प्रेम को महत्ता दी गई है और मनुस्टों में जो डर है डर की बज़े से जो इसकी बज़े से बहुत सारा अत्यचार होता है बहुत समस्चाएं होते हैं तो ऐसा क्यों होता है कि जो क्रोध है इर्ष्या है वो हमेशा प्रेम को हराता है अगर अतीत की बात आप करें तो उस समय क्या होता था कि लोग केबल लोग की बिचारदारा वो बहुत संकुचत होती थी मेरा धर्म, मेरा रास्ट, मेरा या समदाए इस प्यारे में सोचते थे तो ये जो बिचारदारा हैं, ये पुरानी हैं हमें अब बिश्व के बारे में सोचने की आप सकता है इस बज़े से सन्यूत रास्ट की निर्मार हुआ और भास्तविक्ता के आधार पर अगर हम देखें तो हमें मानवता के बारे में सोचना चाहिए ये सत्ता है, अगर मानवता सुखी है, सम्रद है तो उहां का रास्ट जो है, उहां का प्रदेश हो, सब को लाव होता है और दूसरी तरफ अगर आप देखें, केबल अपने रास्ट के बारे में सोचें अपने केबल दर्म के बारे में सोचें, या अपने समदाय के बारे में सोचें तो फिर अगर मनवता के बारे में नहीं सोचते हैं तो फिर जो है आप जो सुखी कामना करना चाहिए तो संबाव नहीं होगी अगर आप केवल और केवल अपने लोगों के बारे में सोचते रहेंगे अपने समधाय के बारे में केवल सोचते रहेंगे तो मुझे लगता है कि यह संकुचित बचार धारा है तो हमें जो सत्तिता है बास्तिता है उसके अधर पर सोचने की जरूत है क्योंकि इस दुनिया में हम सभी एक विस्सु के छत्र चाया में रहते हैं इस दुनिया में रहते हैं अब वक्त है कि हमें जो सत्यता है उसको समझना चाहिए और जो एकता है उसको समझना चाहिए इसके अलावा भी जो अलग-अलग दर्सन हैं अलग-अलग धर्म हैं, अलग-अलग इत्यास हैं, इन सभी के जो संदेश हैं, वो एक जैसा होता है, वो सभी कहते हैं कि प्रेम और करणा, मैत्री का संदेश देते हैं। तो परम पावंजी मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ, कि आप पिछले कई वरसों से आप लोगों के प्रेना के सुरूत रहे हैं, और खास करके आपने जो प्रेम के बारे में बात की, धर्मों के बारे में बात की, तो हम लोग यहां पर जो मिले हुए हैं, और हम सभी लोग एक ही बेचारदारा को मानते हैं, तो हम लोग जो सुफिया के निमंतर पर इखटे हुए हैं, और हम लोग यह चाहरा हैं कि किस प पारिकरम में पचास देसों के लोग हैं जो अलग अलग साथ कॉंटिनेंट से हैं और जो बिस्व में जो एक परवर्तन करना चाह रहे हैं एक दूसरों के साथ जो एपरोच कर रहे हैं एक दूसर से कोस्ट कर रहे हैं वो भी आये हुए हैं तो आज हम लोग कोस्ट कर रहे हैं कि बिस्व में बुक्मरी, घरीबी, दुख, ये सब इससे मुक्त हों और इसके अलावा हम लोगों के कोसिस ये है कि जो सार बहुमे को तरदायत तो है, जाग रूपता है वो फेले, तो इसमें सबी आयोकी बर्क के लोग हैं, इसमें सबसे चोटे जो हमारी लिडर वो तेरे वर्स के हैं, तो परमपावंजी हम लोग आपसे एक माहग दसन लेने के लिए यहां एकत्र हुए हैं, कि किस प्रकार से मानवता को लाब हो सके, उनका ग्यान बढ़े, तो परमपावंजी आज आप तीन गुरूप से मिलेंगे, तीन विक्तिकत लोगों से मिलेंगे, जो कि प्रस्ण आपसे पूँचेंगे, तो मैं गुरूप नमबर एक को आप परचे कराना चाहता हूँ, जो कि यंग एक एक एक्टिवेस्ट हैं, तो पहला जो विविएन हार, रिचेन फातिमा और क्लोवर होगान, और क्लोवर होगेन जो आपको प्रस्ण पूँचेगे, तो विविएन हार, तो परमपावणजी आपसे और लोगों के समक्षियां पर आकर के, मुझे बहुत ही फ्रस्ट खुशी हो रही है, और आप अमेशा लोगों के लिए एक अच्छा होने के लिए आप प्रियास कर रहे हैं, लोग अच्छा हो सके, तो मैं रहीम फात्मा, और मैं तेरह बर्स्ट की हूँ, और पाकिस्तान से हूँ, इस्टेंडिंग कमेटियन हूँ, तो मेरा जो उद्दिस है, और बिस्ट को सांती आ सके, उसके लिए मैं कारे कर रहे हूँ, तो परमपावन जी आज आज आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, तो मैं 11 वर्स के तब से ही मैं डोकुमेंटरी देखते आ रही हूँ, किस प्रकार से अपने आपको जो कि लोग एक नित्रत कर सकूँ, किस प्रकार मेरे अंदर नित्रत की भावना आ सके, तो जो मैं क्लासरूम और और अन्न जगह पर मैंने कार्ज किया, तो मेरे जो माता पिता हैं वो भी मेरे पिरते चंतित रहते थे, तो अक्सर हम जो अपने जिम्मेदारी को निवाने के लिए हमेसा डरते रहे, कि हम किस प्रकार से कार करें, कि करेंगे न करें, और हमेसा हम अपने आपको बहुत ही चोटा समझते हैं, और एक कुछ करते, जो लोग बड़े होते हैं उनमें ज़्यादा सकती होती है, उनमें ज़्यादा कार करने के चमता होती है, तो आज कल जो विस्व में सबी लोग जो हैं कि परिवफन करना चाहते हैं, कोई भी जनम से कोई नेतार पैदा नहीं होता है, लेकिन बाद में सबी लोग एक नेता बनने की जिम्मेदाई लेते हैं तो परमपावंजी मेरा प्रस्ण है कि आपने जो है बेस्टुक सार भोमे किया जिम्मेदारी उसके बारे में आपने कहा है तो मैं जानना चाहती हूँ कि आपने ये कब सुरूहात की इस प्रकार के दायत्तों की जिम्मेदाई लेना आपने कब प्रारम किया और जब आपने इस कारी को किया तब आपने कैसे अपनी सक्ती को पहचाना तो हाँ मैं एक दार्मिक व्यक्ति हूँ और मेरी जो बच्पन से ही सिक्षा जो दिश्चा है वो दार्म में हुई है और हम सभी लोग कहते हैं और सभी मानते हैं सरब जीवधारी जितने भी जीवधारी हैं उन सभी के बारे मैं प्राथना भी करते हैं तो जब से मैं भारत में पहुँचा है और जब भारत पहुचने से पहले जो हमारी चुमपॉर तो उसने के जह पाम भारता है, लो beneath, तो केवल ऐसा नहीं है कि उसमें केवल भारती लोगों से मिला हूँ तो अलग अलग जो बिस्टो के लोगों से मिला और उनसे मिलने का आफसर मिला, बाचित करने का आफसर मिला और मैंने पाया कि हम सभी समान जो एक प्रकार से ब्यक्ति हैं चाहे भावनात्म रूप से हूँ, या फिर सोच के आधार पर हूँ, या सर्ज्रिक के आधार पर हूँ हम अपने इतियास को देखें, इतियास की तरफ नज़र डालें हम समान ही हैं लेकिन फिर भी उसमें बहुत सारे अंतर देखने को मिलते हैं तो ये जो समस्या है में और पर की ये बहुत ज़्यादा समस्या पैदा करती है और पहले आप देखें और मैं जैसा पूर्म में कहा कि बहुत ज़्यादा अत्याचार हुए बहुत ज़्यारा हिंसाइं हुई लोग की जो बिचार दारा है बहुत संकुचित रही लोग अपने केवल अपने देश के बारे में सोचते थे केवल अपने समधाय के बारे में सोचते थे तो आज आप देखें हम लोग 21 सदाबदी में हैं कि अब आप देखें हमें मानवता के बारे में सोचना है हमें जो मेरा रास्ट मेरा धर्म इसके बजाए अगर हम लोगों के बारे में सोचते हैं तो बहुत जादा कहीं लाबदायक होता है तो हमारी जो एक जो अब्यास हमारा था जो समझत लोगों के बारे में सोचने के बिचारदारा जो थी तो हाज हम देखें सबी मनुश्य के बारे में सोचने के जुरूत है हमें इस प्रतिवी पर साथ साथ रहना है हमें एक साथ रहना है और यहां पर जो साथ अरब के आस्वास लोग हैं उन सभी के बारे में सोचना है और यह एक प्रकार से सत्यताई भी है और लोगों को लाब भी देती है तो मैं अपने चोटे से अनवब के आधार पर कहूँ और तो जहां भी मैं जाता हूँ तो हमेसा ही सोचता हूँ कि जिस ब्यक्त से मिला हूँ वो दूसरा ब्यक्ती है चाहे वो यूरोप में हो चाहे लेटन अमेरिका में हो या जहां भी हूँ जहां हमेसा में सभी मनस्यों को एक्ता की रूप में देखता हूँ तो यह जो बिचारदारा है वो वो हमारी संक्जुद बिचारदारा को दूर करती है तो मानवता के बारे में अगर हम बिचार करते हैं तो इस प्रत्थी पर जितने लोग भी रह रहे हैं हम लोग समान है तो जो में और पर की जो भावना है वो पुरानी बात है यह एक प्रकार्स के जो हमारी मुश्कले हैं या पर जगड़ों की फसाद बनती है तो अगले हमारे जो बीट्रिस मार्टन है तो वो सर्जरी के बज़े से यहां पर नहीं आ सकती है तो उसके जो कुश्चन है उसको हमने रिकॉर्ड किया है तो आपके इस स्क्रिन पर रखेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग के माद्दें से आप से प्रस्ट पूछना चाहेंगे बीट्रिस मार्टन और मैं एक गायक हूँ तो मेरा प्रस्ट है कि जो मेलाओं को हम किस प्रकार से एक उत्साहत कर सकते हैं या उनका जो अधिकार हैं उनको हम कैसे दे सकते हैं और जो उनके भी समता की वावना कैसे आ सकती है और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि सामान तोर पर देखें तो हम सभी समान हैं एक जैसे हैं और फिर जहां महला और पुरस के जो अंतर हैं, इनमें थोड़े से अंतर तो हैं, चाहे लोग ईसर की एक प्रकार से रचना कहें, या पिर अपने करम फलकावों कहें, तो सिद्धामतों के अंसार अलग अलग विचारदारा होती हैं, तो बिना इस तरी पुरस के जो मानवता क इस्तायत तो होना संबब नहीं है आप इतियास में देखें है तो समाज की विचार धारा जो है वो अकसर यही रहती है कि जो मैला हैं वो साहिर रूरुफ से कमज़र होती है कम सक्तसाली होती है तो यह विचार धारा पहले से चली आ रही है इस वज़े से इनमें भेदवा होने लगा तो भगवान बुद्ध ने हम सभी को एक समान अधिकार दिये चाहिए वो इस्तरी हो या पुरस हो उन सभी में समानता की बात कई तो जाता कि कार्जियों की बात अगर करें तो जो पुरस होते हैं वो ज़्यादा तर जो जटल काम हों हैं कठिन कार्ज हैं उनको करते हैं लेकिन मेला को देखा जाए तो उस प्रकार से नहीं है ये पुरानी बिचार धारा थी लेकिन आज के समय में देखें तो लोगों के जो मस्तिस्क हैं जो बुद्धी है ये आधिकार उसमें कोई अंतर नहीं है तो कभी कभी तो आप देखें कोछ मेलाएं हैं जो कि उनके जो चित हैं मन हैं एफेर बुद्धी के आधार पर बहुत च्रह जवा सोथी हैं तो हमें एक प्रकार से हमें कोशिस करने की ज़रोत है हमें जो महला इस्थरी औफ्रो से उसमें एक प्रकार से समानता की जरोत है ले समान रूप से देखना चाहिए तो ये जो बिचारदारा है वो एक धार्मिक विचार की बज़े से भी हुई है ये प्राचीन सोच है इसको हमें हटाना चाहिए और हमें एक अच्छी विचारदार रखनी चाहिए खुली सोच रखनी चाहिए तो अगर इस पर्श रूप से कहें तो एक दूसरे के पूरक है एक दूसरे को आवसकता है तो हम लोगों को समान रूप से होना चाहिए, एकता रखने चाहिए, एक प्रकार से समानता रखने चाहिए आगले मुझता, स्टैपने बेनडेटो और तो सूसन, आपसे प्रयस्न पोह भींचेंगे, उपने ख्रीव के मादियं से आपसे प्रयस्न पोहिए एपगाए तो परमपावन जी आपके समने आकर के बड़ी खुशी हो रही है मैं कनेडियन सिंगर हूँ तो मेरे जो मत्रभूं में वो अफगानिस्तान है तो मैं आपके जो प्रवचन है मैं बहुत समय से उनको सुनते आ रही हूँ तो मैं जानती हूँ कि आपकी जो सिख्षा है मारे लोगों के लिए भी बहुत मुल्यवान हो सकती है और होती है तो अफगानिस्तान के लोगों को भी आपके प्रवचों से लाब होगा ऐसा मैं मानते हूँ तो मैं जो बेस्व में जो जल की समस्या है उसको सुद्र करने कोसित कर रही हूँ जो कि वन बिलियन गैलन पानी की जो बरवादी होती है उसको कैसे बचाया जा सके और जिसमें लाख करूर लोगों को पानी नहीं मिलता है तो इसके लिए मैं पिछले तीन बरस से कार्य कर रही हूँ तो मैं चाहती हूँ को उनको साफ पानी मिले और उनको जो के गंदा पानी नहीं मिले अच्छी जगह रहने को मिले तो आपके सामराक्ष आकर के बड़ी खुशी हो रही है मेरा नाव स्टेपनी है जोगे लोगे तो आपने हम लोगों के बड़ी खुशी हो रही है के लिए जो प्रेम और इसने दिया उसके लिए बहुत अब धन्यवाद मेरा नाम सूसान रोके फिलर है और मेरे कोशिस यही रहती है कि प्रत्थी को कैसे बचाये जा सके समद्र को कैसे बचाये जा सके All life has the possibility to thrive I love to paint make, film, and profile leaders through my digital magazine musings that inspire ideas beauty and action for a better world as women influencers brought together by Be the Love and One Better World Collective we celebrate the तो यह ही कह रहे हैं कि यह जो इसे क्पिर रहे हैं आपने जो मेला हैं उनको पिस प्रकार से हित किया जा सके वह मेला ना दूसरों को कैसे ध्यान तो आपने जैसा कि एक्ता की बात की है, प्रेम और करना की बात की है, तो परम पावन जी हमेशा कहते हैं, तो आप महलाओं का भी एक प्रकार से सम्मान करते हैं, एक प्रकार सुनुका उत्साहन करते हैं. तो मेरा question है, question है, कि आपके prevention के बज़े से लोग हम मैला हैं, दूसरों की मदद कैसे कर सकें, इस प्रत्वी की कैसे रखवाल या देखवाल कर सकें, तो मेरे जातक जो बिचार है, वो करना है, दूसरों को कैसे करना की जाए, तो जैसे ही हम पैदा होते हैं, तो हमारी जो माता जी हैं, हमारी माँ हैं, वो हमारी देखवाली करते हैं, तो माता हमारी ज़्यादा ध्यान रखते हैं, पिता लोग कभी कभी इतनी देखवाल करते हैं, तो जहांतक जो हमारी फिजिकली अगर बात की जाए, साइड रूफ से बात की जाए तो मा के पास बच्चे को इस्तनपन कराने के सुविदा होती है तो ये मा के एक प्रकार से प्रेम एक प्रकार से बच्चे के प्रते प्रेम देती है तो जैसे ही हम पैदा होते हैं वैसे ही हम मा के प्रेम इसने उसमें हम रहते हैं तो आप अन्य जानवरों को भी देखों, जीवों को भी देखें, कि उनकी हमेशा जो मावाप, जो महला, जो एक प्रकार सी, जो मादाएं होती हैं, वो अपने बच्चों की देखवाल जादा अच्छे से करती हैं, तो आप कुछ लोग, आप सोध के अरसाद भी कहते हैं, कि उनके बच्चे को किसी प्रकार से कोई नुकसान या समस्या होती है, तो वो तुरंट तो हाजर हो जाती हैं, तो जहां तक मैलाओं की बात करें, वो प्रकृतिक रूप से ज़्यादा करुनामाई होती हैं, तो मैं मानता हूँ कि जो मैलाओं हैं, उनको और ज़्यादा एक्टिव होना चाहिए, और जो मैलाओं हैं, जो नित्रत करती हैं, मैला जो नेता हैं, वो बहुत ही अच्छी हुई हैं, तो मैं कभी-कभी यह कहता हूँ, जो अगर नेत्त करने वाले लोग अगर महलाओं हो जाएं, तो बिस्व ज्यादा सो इच्छीत होगा, ऐसा मैं कभी-कभी कहता हूँ, तो आप न्यूजिलेंड के उधार देखें, तो न्यूजिलेंड में देखें, तो वहाँ पर जो के महला प्रदानमंत्री हैं, तो यह बहुत अच्छी बात है, यह बहुत बढ़िया बात है, यह लावदाएक है, तो अगर बिस्व में महलाओं की अगर बागेदारी बढ़ती है, तो बिस्व और ज़्यादा सुर्चित होगा, ऐसा मैं मानता हूँ, तो बूत काल में अगर देखें, यह बीति उस समय की बात करें, तो जो पुरुस थे, जो समाज जो था, वो पुरुस परदान होता था, महलाओं की इतनी ज़्यादा बागेदारी नहीं हो पाती थी, तो यह जो बिचारदारा वो प्राचीन है, पुरानी सोच है, तो अभी हम सभी लोग समान है, हम सभी के पास समान अधिकार है, और महलाओं जो हैं, वो ज़्यादा करुणामाई होती है, इसलिए महलाओं को और ज़्यादा जिम्मेदारी लेनी चाहिए, ऐसा मैं मानता हूँ, तो कुछ बर्स पहले मैंने कहा था, कि अगर दलाई-लामा रहते हैं, तो बविस्ट के में आने वाले जो दलाई-लामा हैं, तो हो सकता है, वो महला हूँ, तो यह भी मैंने कहा था, तो मैलाओं को जो है, और ज़्यादा जिम्मेदारी लेनी चाहिए, जो मानव की करना है, उसको बढ़ाने के लिए और कुछ करनी चाहिए, तो पीट अगली हमारे मैमान पीट एक्सिवेक्ट हैं, एमियल चाहल, तो परमपावंजी, आप जो कह रहे हैं, वो बहुत है मैतपूर है, तो मैं एक, मैं जो गीत लिखती हूँ, तो मैं जो मेरा बिचार जो दाड़ा है, वो पूर में जो लोग थे, आदिकाल के लोग जो चाहिए, उनके बारे में बात करती हूँ, तो अमेरिका में जो है, जो कि कई सेक्ड़ो बरसों तक जो कि दास्ता की एक परमपरा रही है, मैलाओं को, लिकियों को, उनको जेल में एक प्रकार से उनको दासी बना करके रखा गया, पर दीरे दीरे जो अफरीकन देश उनमें भी खतम हुआ, लेकिन जो कि स्कूल में या फिर समाचार पत्रों में इनकी बहुत कम चर्चा होती है, तो प्रभा जिए मेरा प्रशन है, तो हम लोग किस परकार से जो मेलाओं पर जो अत्यचार है, उनको करना में यूप में रूप से कैसे हम कर सकते हैं, तो ये सारी सारी चीजें सिक्षा के माद्धाल हम से हो सकते हैं, और परमपरा के आधार पर, धार्मिक परमपराओं के अनुसार भी लोग महलाओं को तोड़ा नीचार रखते थे तो ये चीजें बदलनी चाहिए, ये परानी बिचार धारा है, इसमें बदला होना चाहिए जैसा कि अभी ही, अभी मैंने कहा था, अगर ज़्यादा से ज़्यादा नित्वत करने वाली महलाओं होंगी, तो बहुत बड़ा परवर्तन हो सकता है और बिस्तो में सांती इस्तापित करना चाहते हैं, तो इसके लिए मैलाओं को आगे आना होगा, उनको और उनकी भागेदारी और ज़्यादा अच्छी मजबूत होनी चाहिए तो हजारो बरसों से जो पुरिस प्रदान रहे हैं, मैलाओं को एक प्रकार से निमन इस तर पर रखा हुआ है, तो ये पुरानी बिचारदारा इसको अमें बदलना होगा, सिक्षा के माद्धम से बदलना होगा Thank you, Your Holies. Now is the opportunity to meet three powerful activists, one you've already met. As a matter of fact, they'll introduce themselves in this order. Shutezkat, Massey Whiteknife, and Emmanuel Jal, and Jal will ask the question on behalf of his group. Shutezkat. Yeah, Shutezkat, we can't hear you, I'm sorry. We can't hear you at all, there was a technical problem. Try again. All right, that's okay. Massey, we'll come back to you, Shutezkat. Massey, if you could just introduce yourself, please, thank you. Many blessings to you, Your Holiness. My name is Massey Whiteknife. My name is Massey. First Nations, two-spirited entrepreneur from Alberta, Canada. I am from Canada, a teacher. She is a professor, a multi-nominated recording artist, and an anti-bullying advocate, also starring in the docuseries Queen of the Oil Patch. But today, citizen of the world, using my voice to champion sustainable ways to help indigenous people across Canada, to not only survive, I'm honored to meet you. I'm sorry, Jal, are you there? Jal. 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 वो युद्ध हो रहे थे, मैं एक सराडार्थिक रूप में हूँ, और फिर बाद में मैं अपने जीवन को बदला, तो मैं एक सिक्षक हूँ अभी, गायक हूँ, एक एक्टिवेस्ट हूँ, तो मेरे पास आपके लिए बहुत ही सामानिक या छोटा सा कुश्चन है, आसान कुश्चन है, कि 1969 में परम पावन जी जब आप सराडार थी बने थे और भारत में आये थे, कि उस समय चीन पर जो चीन ने तिबत पर अक्रम्र कर दिया था, तो आपने सब कुछ छोड़ करके भारत आये, बहुत सारे लाखो लोगों को छोड़ करके, मैला पुरस को छोड़ करके, यहां पर आये, और लगवाक पिछले साठ सालों में, आप इस समय सबसे पुराने सराडार्थी ग्रूप में हैं, तो परमपावण जी मेरा प्रस नहीं है, तो जीवन में इस प्रकार के जो परिसानिया आती हैं, और आप सराडार्थी ग्रूप में जो मन में जो दुख होंगे, परिसानिया होंगे, उन से आप कैसे निजात पा सकते हैं, आपना कैसे पाया, उन से आप कैसे निजात पा सक तो जब से हम लोग जो सरड़ार्थी बने जब से हम लोग भारत में आये तो जहां मानसिक रूप से देखा जाए कि टिबेट चाइना और मंगोलिया तो यह इत्यास के दोर तोर पर देखें तो एक दूसरे के बहुत ही नजदिक रहे हैं मित्तरता के रूप में रहे हैं और साथमी सदाब्दी में हैं और जो तिबत के राजा ने चीन की जो रानी से साधी की और उसके पिर बहुत धरम को प्रमोट करने के लिए बहुत सरा कार किया क्योंकि चीन के जो राजा उस समय थे वो बहुत थे तो हमारा जो उनके साथ संबंद बहुत अच्छा रहा है तो आज हम जो सब्द ग्यामर अर्था रेड चाइना रेड चीन उसको हम उप्योग करते हैं तो आज के समय में एक प्रकार से उनकी जो बिवस्ता है वो बिवस्ता में कमी है वो समस्या का एक आधार है तो उसके अलावा कुछ संकुचित बिचाधारा के जो चीनी सरकार के लोग हैं तो वो लोग मानते हैं कि जो चीनी सब्विता है इसके वजय से इसको बदलना चाहते हैं इसको नस्च करना चाहते हैं तो यह जो समस्या है वो बड़ी समस्या है तो उनिस सो चाउओन में में चीन गया था उस समय वहां की जो सरकार ने मुझे मंतर दिया था तो मैं जो माउट सेतों से मिला और उसके लावा भी कई जो पार्टी की नेता थे उनसे मेरी मुलाकात हुई तो यहां तक इतना में प्रवाबित था कि चाईनी की जो कम्मिनिस्ट पार्टी उसको में में उसमें समलित होना चाता था तो मेरे कुछ लोगों ने का नहीं आप अभी जल्दवाजी नहीं है अभी ऐसा करने के जुरूत नहीं है तो कम्मिनिस्ट लोग जो है वो कारी करनेवाई लोगों के बारे में सोच रहे हैं सोचते थे और जो भी लोग जो काम करते थे कामगार लोग थे उनके बारे में सोचते थे तो इससे स्वेश्ट होता था कि कि जो लोग हैं जितने भी कारी कारी लोग हैं उन सभी के बारे में उनकी सोच है बिचार धरा है तो ये अच्छी बात थी लेकिन माउचेतों के बाद आप देखें कि पार्टी के अंदर ही उनके जो कम्यूनिस्ट पार्टी उसमें अगर आप देखें तो उसमें अपने सक्ती की उपर जाद ध्यान दे रहे हैं जो किस प्रकार की उनकी सत्ता रह सके इस पर विचार ज़्यादा कर रहे हैं तो ये समस्या कार्ड बना तो इस पर जैसे हम लोग फिर तिबबस से निकल करके बाहर आए भारत आए और दूसरी जो समस्या थी कि चीनी लोगों का द्वारा एक प्रकार से धमन करना तो ये जो समस्य घटना धमन ज़्यादा बढ़ गया उसके बास फिर मैंने सोचा कि हाँ से जाय जाये फिर भारत में जब से हम आ गए तब से हम ये नहीं कह रहे हैं के हम अलग से कोई राष्ट सोतंद राष्टर ऐसी बात गया है हम चीनी गराज के अंदर रहना चाहते हैं तो कुञ हो को जो चीनी सब्द है खोंग हो का अरत है के एक सान्युक्त यक प्रकारसी राष्ट बने एक समलेत होकर के राष्ट बने तो हम लोग इस प्रकार के जो एक संग है उसमें रह सकते हैं लेकिं समस्या यह है कि वह बहुत ज़्यादा भलका उप्योग करते हैं दमनकारी नीद उप्योग करते हैं यह गलत है तो यहां तक किचीनी लोग भी सुतंतता चाहते हैं तो इसके बाद हम लोग ने निश्चय किया कि हम लोग पूर सुतंतता की बात नहीं कर रहा हैं हम लोग मद्यमर को अपना रहा हैं कि उस मद्यम से कोई रास्ता निकले अलांकि कुछ थिविती लोग भी हमारी जो सोच है जो हमारा जो तरीका है उसके निंदा करते हैं कुछ लोग ऐसे भी हैं कि निंदा भी करते हैं तो हमारे जो एक बड़ा परोसी के रूप में चेन जो है हम लोग को सासात रहना है सासात रहना है जीना है तो अच्छी बात होगी कि खुशी-खुशी रहें, सांती पूरवक रहें. तो हम तिबती या बेचीनी ऐसी बात करने से अच्छी बात यही है कि साथ साथ रहें. अगर ऐसा हम सोचते हैं, तो नकार अत्मक बिचारदारा आती है, तो इससे दोनों को लाव नहीं होता है. तो नहीं सो चपन से जब मैं भारत में आया था, बुद्ध जन्ती के अफसर पर भारत में आया, तब से मेरे जो नहीरू जी के साथ में अच्छा संपर्ग रहा. तो लावसा में जो हमारे जीवन को बहुत ज़्यादा खत्रा हो गया था, तो इस जैसे हम लोग वहां से निकल करके आए, तो जैसे हम लोग बारत के जो सीमा पर पहुँचा, तो में हमारे कुछ है, हमारे जो अधिकारी थे, जो पुरू मित्र थे, पुराने मित्र थे, उनसे में मिला, फिर उसके बाद मैं पंडित नेरुजी से मिला, तो उन्होंने बहुत ही, एक जो हमारे जो सरड़ार्थी लोग थे, उनके लिए एक बिवस्ता की, खास करके जो हमारे सिक्षा, हमारे तिवतीर सरड़ार्थियों के लिए, जो सिक्षा की बिवस्ता की, क्योंकर हमारी अपनी बाशा थी, अपने जो संस्कृती थी, तो इसलिए हमने नेरु से अनरोध किया, कि हमें अलग से पढ़ने के लिए बिवस्ता करनी चाहिए, तो नेरु जी ने अमारी बात को अच्छी तरह से सुनी, और उने, तो धरमसाला पंजे नेरु जी ने ये एक प्रकार से चुनाव किया था, कि आप जो है इस्थाई रूप से धरमसाला में रहें, कांगरा में रहें, ये आपके लिए ज्यादा लाबदाएक है, तो अभी तक मैं भारती सरकार का एक महमान की रूप में हूँ, तो एक तरफ देखा जाए, तो मैं एक सरडारती हूँ, दूसरी तरफ देखा जाए, तो बारत सरकार का एक प्रकार से मैं आतिती की रूप में हूँ, तो अभी तक एक लाग के असवास जो तिवति लोग हैं हम सभी खुशी खुशी रह रहे हैं और हम लोग खुशी एक परकार से जो हमारी एक कला संस्कति उसका उमारे निर्वान कर रहे हैं और उसके अलावा हम लोगों ने, जो हमारे धार में एक संस्तान है, उसको हमने निर्मित किया, केबल केबल संस्तान के रूप में ही नहीं, एक पकार से अध्यन, बड़े बड़े अध्यन केंदर के रूप में, कॉलेज के रूप में, विस्वा दल्या के रूप में उसको हमन वो भी स्वेम नलंदा से थे और नलंदा परंपरा में हम प्रमान का बहुत ज़्यादा भ्योग करते हैं और सांतर अक्षित खुद की बात करें तो बहुत बड़े दासनिक और न्याएबादी थे तो उन्होंने भी जो अपने जो नलंदा की जो परंपरा जिस प्रकार से थी उसको इतिबत में उसका परचे कराया तो हम लोग हमेशा जो कारणों पर ध्यान जादा देते हैं युक्तियों का जादा दुपयों करते हैं कि हम लोग सरद्धानिवाई नहीं हैं तो हम लोग जो बहुत भरल्ब की अन्य नि परंपराओं से इनसे संपख्य रखते हैं और खास करकि जो विदौण हैं विदौण लोगों से बहुत जादा संपख रहता है उसके बाद में जो बेग्यन लोग हैं नगे सासाथ भी काफी समंध हुए comics तो उनकी सोच, उनकी परिक्षड के सोच और हम लोगों की जो परिक्षड करने के सोच जो है लगवक बहुत ज्यादा मिलती है। हम लोग भी एक बिग्यानिक विचारदाडा से सोचते हैं। तो आप आद देखें कि हमारे जो मठ हैं उसमें भी जो विग्यान के अध्यन का केंद्र बन रहा है। वहां भी विग्यान जो विख्षू लोग हैं वो विग्यान को पढ़ते हैं। तो मैं मानता हूँ कि अगर हम लोग सरडार्थी नहीं होते तिबत में ही रहते हैं। तो हमारे जो सोच बिचार है वो साइद संकुचत रहते हैं। तो जब से हम लोग भारत आये सरडार्थी के रूप में आये। तो इसके बाद लोगों से मिलने का आफसर प्राप्त हुआ। बिग्यानक लोगों से मिलने का आफसर प्राप्त हुआ। तो ये मुझे लग रहा है कि बहुत ही लाबदायक है। तो नरंदा परंपरा हमारे पास है इसलिए हर चीज़ का हम परिश्टर कर सकते हैं तो कुछ हमारे जो मित्र हैं तो ऐसा कहते हैं कि जब से दलाई लामा भारत मा आए सुतंतर राष्टर में जब से आए हैं तो जो बौध दर्म की जहां तक बात करें तो वो और ज़्यादा फैला है और ज़्यादा उसकी ब्याख्या हुई है तो जब दलाई लामा पोटाला में रहते थे तो केवल पूझा पार्ट करना इस तरह में ज़्यादा संलिप्त दुगा करते थे जब से भारत आए तब से और ज़्यादा अच्छी तरह से बादरम की ब्याख्या करने लगे हैं तो मैं खुद मानता हूँ कि मैं भी एक प्रक्टिकल ब्याक्ति बना हूँ एक प्रकार से तो सोड़ा सा समय है तो मैंसी वाइट नाइफ तो वह आप से प्रस्न पूचेंगे तो प्रमपावन जी के जो हमारे पूरवज थे वो लोग एक प्रकार से प्रेम, करना, मैत्री, इमानदारी से रहे हैं तो वो कई सेकड़ो बरसों तक एक दूसरे के साथ साथ अच्छी तरह से रहे हैं तो मेरा प्रस्न है कि परमपावन जी के आपको ऐसा लगता है कि यह जो हमारे पूरवजों के सिख्छा हैं उन से आज के जो मानब है उनके लिए लाब हो सकता है कि है के नहीं तो आज कले वो जो सिख्छा हैं वो सारतक है कि नहीं तो तो पिछले हजारों बड़सों से अगर आप देखें कि हमारा जो जीवन है वो प्रकृत पर आधार तरह है फिर उसके बाद टेक्नोलोजी के माद्यम से बहुत उसमें परवरतन भी हुआ और इन जो जो टेक्नोलोजी से एक समय समय पर परवरतन हुआ परवरतन देखने को मिला तो हम मानव की एक प्रकृती होती है कि हम प्रकृत पर असरत होते हैं उस पर आधारत रहते हैं निर्वर रहते हैं तो हमारा जो संबंध है प्रकृत के साथ बहुती महत्पूर है जरूरी है तो कभी कभी हम लोग टेक्नोलोजी के माद्यम से इतनी जादा उम्मीद कर लेते हैं कि हम कुछ भी कर सकते हैं एसी हमारी सोच हो जाती है लेकिन फिर भी हम लोग जो पर्यावरन पर आस्रत रहते हैं तो आप देखें जो पुराने रास्ट हैं उनके जो संबंध हैं वो प्रकृत के साथ संबंध रहे हैं तो यह मैतपूर है ऐसा मैं मानता हूँ और कुछ लोग जो बहुत ज़्यादा जो टेक्नलोजी है उस पर ज़्यादा गर जो ध्यान देते हैं आस्रत रहते हैं तो फिर भी हम टेक्नलोजी पर इतना बहुत ज़्यादा निरबन रहे कर कि हमारी जो प्रकृत है जो हमारे जो उस पर ध्यान देना चाहिए तो अपनी संस्कृत का परिवर्त प्रकार से रख रखा करना इतने मात्त से संभव नहीं है इस पूरे विश्व में परिवर्तन हो रहा है बहुत सारी चीज़ें बदल लें उनको वे में देखने जुरूत है जो हमारे बेस्व एक परियावर्न बदल रहा है उसमें भी ध्यान देना चाहिए और हमारे जो पूर्व की जो हमारे जो सब बिदा थी वो परियावर्न पर ध्यान रखती थी उस पर भी ध्यान देना चाहिए जैसे एक उदार की रूप में आज कल के इसको परकर्ट को मचाने के लिए जो पबन बिद्दूत है या फिर उसके अलावा इसके अलावा हमारी जो सौर उड़ जा उसका उप्योग करना चाहिए और जो भी हमारे जो प्राकृतिक संसादन है उनको कम से कम उप्योग करने की कुछ करने चाहिए हमें पर्यावरन के बारे में सोचना चाहिए तो रहीन फातिमा तो रहीन फातिमा का प्रस्ण है तो परंपावजी मेरा प्रस्ण ये है कि तो अक्सर आप हमेशा हमारी जो पीडियोस के लिए कहते हैं और हमेशा कहते हैं करना मैत्री से यग तो होना चाहिए तो आप मेरी उमर में तो जब आप मेरी उमर में थे तब क्या आप रिवुलिशन इतरी एक रांतिकारी थे तो जब मैं चोटा था आप जैसा था तो उस समय में बिज्ञान के प्रति बहुत जादा उच्छुख था तो जब मैं चीन गया और वहां चेरविन माउच जेतंग से मिला और बहुत सारे जो जो चीनी अधिकारी थे वो मेरी तरफ देख रहे थे या मेरा कुछ एक प्रकार से तो उस समय माउच जेतंग उन्हें कहा था कि आपके जी सोच बिचार है बहुत ही बिज्ञानेक सोच बिचार है फिर उसके बाद माउच जेतंग उन्होंने उसे कहा उन्होंने कहा कि जो धर्म है वो बिश है जहर है तो मैं दलाय लामा हूँ को धार में एक ब्यक्ति हूँ तो फिर भी उन्होंने मुझसे ऐसी बात कही तो जो के माउच से तुम मानते थे कि मैं एक करांतिकारी टाइप कर ब्यक्ति हूँ दार में करांतिकारी औरने हो उस प्रकार से एक मैं ब्यक्ति हूँ तो उन्होंने मुझसे तरफ देखकर का था कि जो धर में वो विश है तो मुझे अच्छा तो नहीं लगा लेकिन फिर भी मैंने जो अपने आखें जो खा ली तो ऐसे ही एक बाने के रूप में मैं लिखने लगा तो मैं कहता हूँ कह सकता हूँ कि माउच से तिंग जो थे वो काफी अनुबवी ब्यक्ति थे उस समय में काफी हुआ था लेकिन फिर भी मैं उसको उनको जेक प्रकार से चीट कर सका लेकिन जहां तक समाजबाद की बात करूँ तो मैं समाजबाद को बहुत पसंद करता हूँ मैं खुद समाजबादी हूँ और जहां तक पूंजबाद की बात हो और समाजबाद की बात हो तो मैं समाजबाद को जादा मेटवता देता हूँ क्योंकि समाजबाद जो है वो लोगों के ब्यक्त विसेश की सुतंतता है लेकिन चाना जो की कि अगर समाजबाद की बात की जाए तो वहाँ पर ब्यक्त विसेश की सुतंता नहीं है वो सरकार के अधीन है तो मेरा पांच बर्स का बच्चा तो मेरे बच्चे भी उसी प्रकार से हस्ते हैं और इस प्रकार से देखना मुझे खुशी मिलती है तो मेरा प्रस्ण है क्यों परमपावण जी आप इतने प्रसन्न क्यों रहते हैं आप कैसे रहते हैं तो जहां तक मैं आप से कहूं कि जहां तक लोगों के बारे में बिचार जो है बुसा तरब लोगों के एकता के रूप में है तो एक बहुत बच्च होने के नाते तो मैं नालन्दा परमपरा के मानता हूं और हर रोज परमार्थ की अभ्यास करता हूं और जैसे ही मैं उठता हूँ दूसरों के बारे में सोचता हूँ और उसके साथ-साथ अन्य जो प्रातना हैं उनको भी साथ रखता हूं और नालंदा के जो सिद्धान्तिक विचारदारा है तो जो किस प्रकार से प्रती समुदबन है उन चीजों को मैं बार-बार उन पर बार-बार चिंतियन करता हूं तो इन चीजों से मुझे आंतरिक सुख मिलता है तो जहां तक लोगों की बात करें कि समस्यां जो पैदा करते हैं तो कोई जो आपको भले ही मुश्किल क्योंने पहुचाए फिर भी अपने आपको खुस रहना चाहिए अपने मन को सुखी रखना चाहिए तो कोश्च जएक करने चाहिए कि जो हमारे समस्यां हैं उनसे हम कैसे निजात पा सकते हैं तो जैसा कि बहुत धरम में भी परहत के बारे में का जाता है और कि एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो अगर मैं चिंतित रहूं तो यह मुल्कता होगी तो इससे कोई फाइदा नहीं है अगर चिंता करने से समस्या दूर हो जाए तो चिंता करना चाहिए तो इससे कोई फाइदा नहीं है चिंता करने से कोई समस्या तो दूर होगी नहीं अगर लोगों के साथ खुसी-खुसी अगर आप अपनी बात कहें तो वो जादा महतूर है, अच्छी बात है तो कभी आप देखें कि कुछ तिबती जो हमारे डिटी हैं बहुत है रोद्र होते हैं, कुछ है बहुत ही जो सांत वाले जो रेटी होते हैं तो मैं जो सांत प्री है, जो हमारे इस देभा, उनको यादा मैतू देता हूं Okay Thank you Thank you, Your Holiness We have one more question followed by an introduction by Shiteshkat Again, an honor to introduce to you Buffy, Buffy St. Marie So, Buffy के दोरा अगला प्रसन पूंचा जाएगा अन्तिम प्रसन No way to speed up the ripening of an apple तो तो अक्षर यह क्या कहते हैं जो कोई ब्यक्ति है को परम पावन ये कोई रास्ता है कि दूसर जो ब्यक्ति है उसको सिखाए जा सके उसको अच्छा बना जा सके या complete या ऐसा होता है कि लोग खुद सुदिरण होते हैं या कोई भी कुछ भी करता रहे, उसमें फरक नहीं पड़ता है, ऐसा होता है कि जैसे ही हम पैदा होते हैं, हम करना के बारे में सीखते हैं, यह जो करना के बारे में, दूसरों के हित के बारे में, हम अपने मां से सीखते हैं, और बिग्यानिक लोग भी कहते हैं कि हम लोग समाजिक प्राडी हैं और जो भी समाजिक प्राडी होगा वो प्रकृति से ही जनम से ही दूसरों की जो समधाय है उर अपने समधाय का ध्यान रखेगा अपने समाज का ध्यान रखेगा तो यह हमारी जो के मूल भूत एक प्रकृति है और जहां तक जो सद हिर्दे है वो अंतरिक सुखा एक मूल है और यही चीज जो हमारे क्रोध, इरस्या, डर इसका एक प्रकार से प्रतिकारी है तो जहां तक है मनस्च के बारे में बात करें जो मनस्च अगर कोई खुशाल है, अगर सुखी रूप से, अगर किसी जानवर पे अगर प्यार से, उस पर अगर अपना अभी वक्ती करता है तो उसके साथ आता है अगर क्रोध करेगा तो वो भी जीवधारी या जीवजन तो भी भाग जाता है तो अगर आप जतने संदे में रहेंगे, क्रोध में रहेंगे तो आपको ही नुकसान होगा अगर आप क्रोधित रहेंगे तो आपसे कोई भी प्रेम नहीं करेगा अगर आप ज़्यादा करुणामरी हैं, अच्छे ब्यक्ते हैं, मुस्कराते हैं तो आपके ज़्यादा मित्र बनेंगे तो यह जो है, हमारे common sense हैं, यह हमारे अपनी एक किसमे कोई सामन तरह से सोच सकते हैं तो हम कह सकते हैं, हम बुद्धिस लोग जो है, जितने भी जीवधारी उनको के मात्र जीव कहते हैं कि मात्र जीव इसलिए कहा गया, कि इसलिए कहा जाता है, कि वो जादा करुणा मही होते हैं बहुत दरम में, जितने भी जीवधारी उनको पित्र जीवधारी नहीं कहते हैं, मात्र जीवधारी कहा जाता है कि आप मारा जो जीवन है, पूरा जो जीवन है, मा के इस्तनबान की बज़े से ये बड़ा हुआ है बच्पन में आप देखें कि जो करना है बमारी मां से मिली वी होती है तो पिता से इतनी नहीं मिलती है तो जा तक मैं अपनी मां का उधार दूँ तो मेरे महां बहुत ही करना मही थे और जो पिता जी उतने जादा नहीं होते थे तो इसलिदे ही हम लोग जो क मात्र जीव काते हैं ना के पित्र जीव इस्की बज़े यही होती है छिए बज़े है ये कुछ कुछ तक ये ये लूटी जल्टे बफी शीटेजकत, please, looking forward to your introduction. Thank you. Greetings, Your Holiness, I greet you. Thank you for your wisdom. I thank you for your laughter. My name is शीटेजकत, not you. My people are the Mexica people, the indigenous peoples of Mexico-Tenochtitlan, Mexico City. I work as an artist and an organizer at the intersection of climate justice and indigenous sovereignty and I believe that the ways in which we will build our future are when we commit ourselves to our collective liberation so that all of our peoples can be free and we can imagine and build a more beautiful right world thank you for your space for your time thank you just wanted to say quickly was a real honor your holiness to be so parampa aunji जी आजज इस कारिक्रम को मोडरेट करते हुए मजजे खुशी हो रही है तो कई बहुत लंबे समय से इसके तैरी चल रही थी आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद तो मैं सोफिया को बढ़ाना चाहता हूं कि वो जो अंतिम एक प्रकार से धन्यवाद ग्यापन करें तो परम पावण जी आग ने आज जो प्रवचन दी है उसके बहुत भाद धन्यवाद प्रफोसर सम्दर रेंपो छे उनको भी बहुत भाद धन्यवाद तो आपके ओपिस और टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ और वन वर कलेप्टिक और जो भी लोग यहां पर जुड़े हुए उन सबी को बहुत बहुत धन्यवाद तो इस मुश्किल भरे समय में हम सबी लोग समस्यां को समुना कर रहें लेकिन फिर भी हमें एक प्रकार से चागरूक रहना है हमें प्रेम और मैत्री साथ रहना एक दिन निश्चे दुरूप से समस्यां से गुजरेंगे तो पुरम पावंजी एक उधार हैं कि एक प्रिणा के सुरूत हैं हमत के सुरूत हैं तो आप हमेशा जो प्रेम के बारें बात करते हैं कार करते हैं और प्रेम से रहते हैं तो हम लोग जो जहां तक मानब अधिकार की बात है मानब ये कर्स समान की बात है तिबत के साथ हम खड़े हैं जहां पर भी समस्या हैं हम सबी लोग इसके साथ में हैं विस्ट को सांती की रूप में देखना चाहते हैं परमपावंजा आपको बहुत बहुत धन्यवाद आप अपना ध्यान रखें तो बविस्ट में भी आप से मिलने की कोस्स करेंगे तो बहुत बहुत धन्यवाद तो पुन्हे कवी मुलाकात होगी तो हम सबी की जिम्मेदारी बनती है तो किस प्रकार से कुछ हाल मानवता को बनाएं जो सांते में बिस्ट की इस्थापना करें आप सबी लोग इसके बारे में सोचें आप लोग बेक्तिकत रूप से सोचें आप सबी की समान रूप से जिम्मेदारी हैं हम सबी की समान रूप से जिम्मेदारी है तो कितना कोई अपना सायोग कर सके वो सायो करें, आप अपने मित्रों के साथ एक प्रकार से साजा करें, एक मित्र से करें, दो से करें, सो से करें, फिर से करें, तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं, एक दूसरे कर सायो कर सकते हैं, और जो प्रयास है, प्राथना हैं, इससे पूरे भिस्में परवर्तन हो सकता ह तो हमें क्रम से सीड़ी दर सीड़ी कार्य करने की आप सकता है बहुत बहुत धन्यवाद